हम सब को बता है कि XL बहुत ही intelligent software है अगर मैं यहां पर लिख देता हूँ January और इसके बाद मैं इसको नीचे ड्राइक करता हूँ तो देखिए अपने आप जो है months उठा लेता है अगर मैं यहां से ड्राइक कर देता हूँ तो यह अपने अप उठा लेता है यहां से सारे अपने कैसे हुआ तो आज मैं आपको यह सिखाने वाला हूँ कि सर आप लोग जो है Excel में कैसे अपनी जो है एक कस्टम लिस्ट बना सकते हो जिससे आपको बार-बार मेहनत ना करनी पड़े बार-बार आपको जो है नाम ना टाइप करने पड़े तो कहीं मुझे employees को कुछ जो जो है कुछ भी करना हो तो मैं तुरंत इसको जो है ड्राइक कर देता हूँ ऐसी में अपने offices फॉर एक्जामपल में बस दस offices है तो इनकी कस्टम बना सकता हूँ और तुरंत एक office का नाम लिएक के नीचे ड्राइक करके सारे office के नाम ला सकता हूँ अब यह कैसे करना है आपने बहुत सिंपल है आप लोग जाएंगे सबसे फाइल में फाइल में जाने के बाद जो है आप लोग जाएंगे options में और options में जाने के बाद आप लोग जाएंगे advance में advance में जाने के बाद आपको एक head मिलेगा general का right उस general के head में जाएंगे और आप यहां पर जो है कर द मुंबई कॉलकता चैन्नाई मेरट एन वाइजएग अब मैंने इसको कर दिया एड तो आप देखें यहां पर जो है मेरे कस्टम लिस्ट एड हो चुकी और जब भी अब मैं क्या करूंगा इसको मैं ओके कर देता हूं डैली लिखूंगा और उसके बाद मैं इसको नीचे ड्र कुंसी चीज पता है जिससे आप लोग एक्सल को बहुत ज्यादा स्पीड से जो है वो यूज कर पाते हैं और वीडियो को सबके साथ शेयर करना है एक्सल क्लब जॉइन करने के लिए विजिट करें www.edu91.org जिसमें आपको एक्सल के सारे हैक्स जो है वो मैं बताऊंगा और आपको सिखाऊंगा कैसे सार आप एक्सल को अच्छे से यूज कर सकते हैं में देली लाइफ में और में प्रोफेशनल लाइफ में राइट गाइस थैंक यूज ते कनेक्रिट सेयर जाहें